I'll never show you mercy. I'll never let you be.
शायद इसीलिए इसे लाल समंदर कहते हैं।
तो दोस्तों फाइनली jrntr ने गणेश चतुर्थी के मौके पर फैंस को बड़ा सरप्राइज दिया है। एक्टर ने अपने मोस्ट अवेटेड फिल्म devara का नया पोस्टर शेयर करते हुए इसके ट्रेलर का रिलीज डेट भी बता दिया है। तो गाइस आइए जानते हैं क्या है रिलीज डेट और क्या है अपडेट। लाइक का बटन दबा दीजिए। jrntr का devara मोस्ट अवेटेड फिल्मों में से एक है। हर कोई इस फिल्म का रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहा है। मेकर्स ने devara के अब तक कई पोस्टर और सॉन्ग रिलीज कर चुके हैं, जिन्हें देखने के बाद फैंस को फिल्म के लिए एक्साइटमेंट और ज़्यादा बढ़ गया है। वहीं इस फिल्म के ट्रेलर का भी इंतजार किया जा रहा है। फाइनली jrntr ने गणेश चतुर्थी के शुभ मौके पर ट्रेलर का रिलीज डेट का खुलासा भी कर दिया। दरअसल शनिवार को jrntr ने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर अपना अपकमिंग फिल्म का नया पोस्टर शेयर किया है। पोस्टर में एक्टर ब्लैक कपड़े पहने समुद्र के बीच में एक चट्टान पर खड़े नजर आ रहे हैं। इस पोस्टर के साथ jrntr ने कैप्शन में ट्रेलर का रिलीज डेट का खुलासा कर दिया है। एक्टर ने लिखा है, सभी को गणेश चतुर्थी की शुभकामनाएं। devara trailer 10 सितंबर को आने वाले हैं। और यह भी बता दें कि devara jrntr के तीसवें फिल्म भी है। कथित तौर पर अभिनेता इस फिल्म में पिता और बेटे दोनों का किरदार पर्दे पर निभाएंगे, यानी फिल्म में jrntr का डबल रोल है। अभी कुछ दिन पहले अभिनेता ने फिल्म का एक और पोस्टर शेयर किया था, जिससे फिल्म में उनके डबल रोल का पुष्टि हो गया था। पोस्टर में jrntr के दोहरे चेहरे थे, जो इंटेंस वाइब दे रहा था। devara में jahnvikapoor भी है और वे इस फिल्म से साउथ में डेब्यू कर रहे हैं। यह jrntr के साथ उनका पहला कोलैबोरेशन भी है। devara में saifali khan भी अहम भूमिका निभाते नजर आएंगे। फिल्म में राम्या कृष्णा भी है। इसके अलावा कई रिपोर्ट में दावा किया गया है कि अभिनेत्री चैत्रा राय स्टार कास्ट में शामिल होंगे। हालांकि अभी तक इस बारे में कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं है। और गाइस ट्रिपल आर की तरह इस तेलुगु फिल्म में भी कथित तौर पर हाई एक्शन सीक्वेंस होंगे जो दर्शकों का होश उड़ा देंगे। रिपोर्ट के मुताबिक devara में बजट भारी भरकम होने वाला है। कथित तौर पर निर्माता इसके वीएफएक्स पर 140 करोड़ रुपए खर्च कर रहे हैं। रूमर्स ये भी है कि निर्माता फिल्म के बजट का 33% स्पेशल इफेक्ट पर भी खर्च कर रहे हैं। बता दें कि ये फिल्म 27 सितंबर को सिनेमाघरों में रिलीज होगा। तो वैसे गाइस आप सब लोग jrntr की इस फिल्म devara के लिए कितने ज़्यादा एक्साइटेड है, अपनी राय कमेंट करके ज़रूर बताएं। बाकी और भी ऐसे ही मूवी से रिलेटेड अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल में रहे तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.